और हेलो फ्रेंड्स, आज एफ की ओर से तकरीबन 710 करोड़ की बिकवाली और डी की ओर से 260 करोड़ की खरीदारी नजर आई। यानी कह सकते हैं कि बड़े प्लेयर की ओर से कोई बड़ा दाव तो बिल्कुल नजर नहीं आया, लेकिन एफ कहीं ना कहीं माल बेचते हुए नजर आए, लेकिन फिर भी कोई बड़ी बिकवाली एफ की ओर से देखने को नहीं मिल रही है फ्रेंड्स। और आज ग्लोबल संकेत जो कहीं ना कहीं ज़्यादा नेगेटिव थे, जिसके चलते हमारे बाजार दोपहर के बाद भारी गिरावट के साथ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल भी ब्रेक करते हुए नजर आए। तो ऐसे माहौल में, ऐसे बाजार में कल के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है, कौन से अहम ट्रिगर है, समझते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, Nifty का चार्ट आप लोगों के सामने है और यहाँ पे हमने कल एक लेवल डिस्कस किया था अठारह छः सौ चालीस का। ये मेक और ब्रेक का लेवल था, क्लियर बताया था कि अठारह छः सौ चालीस के ऊपर सस्टेन करेगा तो तेज़ी की सिचुएशन, और अठारह छः सौ चालीस के लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ पे हमें गिरावट की सिचुएशन नजर आ सकती है। ओपनिंग भी कहीं ना कहीं आप देखोगे तो अठारह छः सौ चालीस के आसपास ही नजर आई और वहाँ से हमें कंटिन्यूसली गिरावट का माहौल नजर आया। दूसरा जो हमारा सपोर्ट लेवल था अठारह पाँच सौ साठ का, वहाँ पर एक बार के लिए संभल गया, लेकिन सेलिंग प्रेशर इतना स्ट्रॉन्ग था कि ये लेवल भी हमें ब्रेक होता हुआ नजर आया। नीचे एक और सपोर्ट लेवल था अठारह पाँच सौ दस का, यहाँ पे भी एक बार के लिए संभल चुका था, लेकिन यहाँ पे भी हमें गिरावट की सिचुएशन फाइनली नजर आई। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है फ्रेंड्स, वो है अठारह तीन सौ पचास का। अगर हो सकता है कि एक गिरावट की सिचुएशन में कल भी नजर आए तो अठारह तीन सौ पचास के आसपास हमें Nifty संभलता हुआ नजर आ सकता है। अगर अठारह तीन सौ पचास के लेवल को भी ब्रेक किया तो फिर यहाँ पे अठारह एक सौ पचास का नेक्स्ट सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है। मुझे लगता है कल अठारह तीन सौ पचास के आसपास एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिलनी चाहिए, एक अच्छा पुल बैक नजर आ सकता है। और ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस लेवल अठारह पाँच सौ दस का अभी यहाँ पे बन चुका है। तो जब तक अठारह पाँच सौ के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा Nifty, तब तक यहाँ पे तेज़ी की सिचुएशन देखने को नहीं मिल सकती। तो हो सकता है फ्रेंड्स कि अठारह तीन सौ पचास से अठारह पाँच सौ की रेंज में हमें आगे आने वाले दिनों में Nifty ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप अठारह पाँच सौ दस के आसपास शॉर्ट साइड पोजीशन बना सकते हैं और अठारह तीन सौ पचास के आसपास आप पोजीशन कॉल साइड बना सकते हैं। लेकिन आपको कल देखना पड़ेगा कि क्या अठारह तीन सौ पचास के लेवल को सस्टेन करता है, जिस तरह की यहाँ पे सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रही है। अगर ये सेलिंग प्रेशर हावी रही कंटिन्यू तो ये लेवल भी ब्रेक हो सकता है। तो फ्रेंड्स आपको दाव सोच समझ कर ही खेलना है और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी ज़रूर सलाह लेनी है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।